Hello everyone, आज के pick a card dating का topic है कि आप उनके life में कितने important हो, उनकी priority list में आप कहां पर आते हो हम सभी के life में कुछ लोग बहुत ज़दा important होते है, priority list में हम उन्हें सबसे आगे रखते है लेकिन आज के इस वीडियो में हम लोग ये देखने वाले हैं कि उनकी priority list में आप कहां आते हो आपकी उनकी life में क्या importance है, ये detail में आज हम लोग cover करने वाले हैं तो आप जिस भी person के बारे में जानना चाहते हो, उनको visualize कीजे, उनका नाम मन में तिन बार लिएजे और फिर इस वीडियो को देखिए और जानिए कि आप उनके life में कितने important हो अगर मेरी वीडियो आप लोगो को अच्छी लगती है, तो इससे लाइक जरूर कीजे, इससे मुझे inspiration मिलती है साथ ही आप लोगों को समझने में आसाने भी होती है, और इससे energy exchange भी होता है अगर आप लोगों को कोई confusion है या फिर आप लोगों के कोई suggestions है तो आप लोग comment section में में मेरे साथ share कर सकते हो आप लोगों के साथ interaction करना मुझे बहुत अच्छा लगता है जो लोग पिकका डिडिंग के लिए नए है उन लोगों के लिए मैं explain कर देती हूँ यहाँ पर मैंने 4 groups बनाए है आप लोगों ने intuitively अपने group को चुनना है intuitively चुनना है इसका मतलब यह है कि जो भी group आपको attract कर रहा है आप लोग उस group को चुन सकते हो जिस पर आपकी नजर बार-बार जारी है आप लोग उस group को चुन सकते हो तो मैं close up view दिखा देती हूँ अगर आप लोगों को यह crystal angel attract कर रहा है तो आप लोग group 1 में आते हो अगर आप लोगों को यह crystal angel attract कर रहा है तो आप लोग group 2 में आते हो अगर आप लोगों को यह crystal angel attract कर रहा है तो आप लोग group 3 में आते हो अगर आप लोगों को ये crystal angel attract कर रहा है तो आप लोग group 4 में आते हो आप लोग अगर चाहो तो वीडियो को pause करके meditate करके भी अपने group को चुन सकते हो इतने पर भी आप लोगों का confusion अगर खतम नहीं हो रहा है तो आप लोग 1 to 4 के chits बना लीजिए आप बंद करके एक chit को उठा लीजिए उसमें जो number रहेगा वो reading आपके लिए है ध्यान रहे कि आप cards को नहीं चुनते हो cards आपको चुनते है इसलिए अपने intuition पर trust रखिए आप लोगों के लिए जो reading बनी है वो आप तक पहुंचती जरूर है इसका ध्यान आप लोग रखिए तो पूरी positivity के साथ group 1 की reading को start करते है और बाकी के groups आपको में मिलती हूँ आपके time stamp पर हेलो group 1 तो आईए देखते हैं कि आप जिनके बारे में सोच रहे हो उनकी priority list में आप कहां पे आते हो उनके life में आपकी क्या importance है ये आज हम लोग देखने वाले है आप जिस person के बारे में जानना चाहते हो उनको visualize कीजे उनका नाम मन में तीन बार लीजे और फिर इस reading को देखिए तो आप लोगों ने जो crystal angel चुना है वो बहुती beautiful angel है उसे में side में रख देती हो और आपकी reading को start करती हो यहाँ पर मैंने कुछ cards निकाल लिये हैं एक एक करके सारे cards को open कर लेते हैं आप लोगों के लिए जो first card है वो tower का card है second card है वो hangman का card है third card जो है वो queen of pentacles का card है fourth card जो है वो temperance का card है और जो fifth card है वो seven of cups का card है तो मुझे ऐसे लग रहा है कि आप जिस person के बारे में जानना चाहते हो वो आपके साथ contact में नहीं है या तो आप लोग separation में चले गए हो या फिर उन्होंने आपको किसी प्रकार ऐसे hurt किया है कि आप उनसे दूर चले गए हो ऐसा मुझे यहाँ पर feel हो रहा है हो सकता है कि आप physically दूर दूर हो गए हो या फिर यह हो सकता है कि एक साथ हो कर भी आप लोग एक साथ नहीं हो आप उनके साथ life में stuck feel कर रहे हो और अब आपको ये question परिशान कर रहा है कि क्या आप उनके लिए matter भी करते हो कि नहीं ये energy मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए feel हो रही है और वो person के लिए मैं यहीं कहूंगे कि वो जो person है वो थोड़ा सा confused है उनके priorities set नहीं है या फिर उनके priorities set तो है लेकिन उसके according उनके actions नहीं होते है उनका जो action है वो आपको confuse कर देता है ऐसे energy मुझे आपके लिए feel हो रही है वो person आपकी value तो बहुत करता है लेकिन आपको priority में सबसे आखरी में रखता हो या फिर आपको granted लेता है ऐसे energy मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए feel हो रही है कहीं ने कहीं जब हम किसी को बहुत ज़दा अपना मान लेते है या फिर यह हो सकता है कि आपने उनको बहुत ज़दा assurance दिलाया हो इसकी वज़े से भी वो आपको granted पकड़ लेते है ऐसे energy मुझे यहाँ पर उनके लिए feel हो रही है तो वो आपकी value तो बहुत करते है जब बत आपके आती है तब वो sacrifice कर लेते है आपके लिए stand नहीं लेते है या फिर आपके लिए जो करना चाहिए पूर नहीं कर पाते है ऐसे energy मुझे यहाँ पर उनके लिए feel हो रही है आप उनके life में एक good luck तो लेके आए हो या फिर उनको आप संभाल के लेते तो हो लेकिन उनके कुछ drawbacks मुझे यहाँ पर feel हो रहे है जिसकी वज़े से आपको यह feel होता होगा आप उनके priority list में काफी पीछे हो और यह ऐसा इसलिए कर रहे है क्योंकि आपको अपना मानते है आप ऐसे person के बारे में जानना चाहरे हो जिसके साथ आप एक committed relationship में हो ऐसी भी energy मुझे यहाँ पर feel हो रही है committed relationship या फिर यह marriage भी हो सकता है हो सकता है कि यह reading आप लोग अपने spouse के लिए देख रहे हो और वो person बहुत ज़दा selfless person है अपनी खुशियों से जादा बाकी घर वालों की खुशियों के बारे में सोचता है लेकिन खुशियों का sacrifice तो यह करता ही है साथ ही में आपके खुशियों का भी sacrifice करता हुआ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो आपके रिष्टे में sacrifice और adjustment के energy मुझे prominent नजर आ रही है तो group 1 के लिए इतना ही अगर यह reading अच्छी लगी है और मेरी YouTube family का हिस्सा बनिए Hello group 2 तो आईए देखते ही कि उनके life में आपका क्या importance है वो आपको priority list में कहां रखते है उनको visualize कीजिए और उनका नाम मन में तीन बार लीजिए और फिर इस reading को देखिए आप लोगोंने जो किस्टल इंजल चुना है उसे मैं side में रख देती हूँ और आप लोगों के reading को start करती हूँ तो एक एक करके सारे cards open कर लेते हैं जो आप लोगों के लिए first card है वो strength का card है जो second card है वो four of swords का card है जो third card है वो six of wand का card है जो fourth card है वो eight of wand का card है और जो fifth card है वो six of pentacles का card है आप जिस person के बारे में चानना चाहते हो वो एक दबंग, dashing, confident personality हो सकती है चार लोगों में उठके देखने वाले वो लोग हो सकते है आपका और उनका रिष्टा अभी no contact zone में चला गया है या तो आप लोग no contact zone में चले गये हो या फिर separation भी हो सकता है या फिर ये भी हो सकती है आपकी situation के आप साथ में तो हो लेकिन आप लोगों के बीच में थोड़ी सी दूरिया आ गई हो ऐसी energy मुझे या पर feel हो रही है रही बात उनके दिल की priority की तो वो आपको बहुत ज़दा priority list में आगे रखते है आप उनके लिए बहुत ज़दा important हो जितना आप सोचते हो उससे भी ज़ादा वो आपको important समझते है कहीं न कहीं आपको खोने से वो डरते भी है ऐसी भी energy मुझे या पर आपके लिए feel हो रही है शायद वो आपसे inspire होते है आपको वो as a inspiration भी देखते है आप उनकी strength हो आपके भरोसे ही वो life में आगे बढ़ रहे है ऐसी भी energy मुझे आपके लिए feel हो रही है तो group 2 आप उनके लिए बहुत ज़दा important हो और आपके बिना वो अपनी life को imagine भी नहीं करते है हो सकता है कि वो ये कहनी पाते होंगे लेकिन आप उनके लिए बहुत ज़दा important हो हो सकता है कि वो expressive नहीं है लेकिन आप उनके लिए बहुत ज़दा important है और आप उनकी priority list में सबसे ज़दा आगे है हो सकता है कि आप उनकी priority list में उनके parents के बाद आपी का number हो तो group 2 के लिए इतना ही अगर मेरी रेडिंग आप लोगों को अच्छी लगी है तो इसे लाइक जरूर कीजे और मेरे चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजे ऐसे ही इंटरस्टिंग और इंफर्मेटिव वीडियो के लिए और मेरी यूट्यूब फैमली का हिस्सा बनिये वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना इस से एनर्जी एक्सचेंज होती है चो टैरो कार्ड रेडिंग में बहुत ज़गा ज़रूरी होती है हेलो गुरूप थ्री तो आईए देखते हैं कि आपकी उनके लाइफ में क्या इंपोर्टन्स है उनकी प्रारिटे लिस्ट में आप कहां पे आते हो, ये सवाल के जवाब आज हम लोग देखने वाले है आप लोगोंनी जो किस्टल एंजल चुना है, वो बहुत ही ब्यूटिफुल एंजल है उसे में साइड में रख देती हो, और आपकी रीडिंग को जल से जल स्टाट करती हो शौट और क्विक रीडिंग होने वाली है, ये छोटी सी रीडिंग आपको बहुत बड़ी क्लैरिटी देने वाली है तो आपके लिए जो फर्स्ट कार्ड है उसे उपन कर लेते हैं, जज्जमेंट का कार्ड आपके लिए फर्स्ट कार्ड है, सेकेंड कार्ड जो है वो पेज ओफ पेंटेकल्स का कार्ड है, थर्ड कार्ड जो है वो नाइन ओफ स्वोर्ट का कार्ड है, फोर्थ कार्ड जो है का दिल दुखा जरूर है और आपको जाने अन जाने में इन्होंने हर्ट किया है ऐसी एनरजी मुझे यहां पर इनके लिए फील हो रही है यह जो परसन है यह टोटली कन्फ्यूज रह सकता है या फिर इनका डिसिजन मेकिंग वीक हो यह भी possibilities हो सकती है मुझे ऐसे लग रहा है कि इनकी priority list में आप उतने जादा matter नहीं करते हो या फिर आपकी उनके life में इतने जादा importance नहीं है वो अपने work को और अपने career को जादा priority देते है ऐसी भी energy मुझे यहां पर feel हो रही है यह बहुत जादा practical person हो सकता है या फिर यह हो सकता है कि आप उनके लिए important तो हो लेकिन उनकी कुछ मजबूरिया आया फिर उनकी कुछ जम्मेदारिया ही ऐसी है कि उसके वज़े से आप उनकी priority list में थोड़े से पीछे हो गए हो और उनका career उनके priority list में थोड़ा सा आ गया गया है लेकिन उनका ये behavior आपको upset बहुत कर देता है इसके वज़े से आपको दुख जरूर पहुचता है और आपको ऐसे लगता है कि वो जितने आपके लिए important है वैसे आप उनके लिए important क्यूं नहीं हो ये सवाल अपको परिशान करता है और ये सवाल का जवाब अपको बहुत ज़्यों दुख भी दे जाता है ऐसा भी मुझे यहां पर आप लोगों के लिए फील हो रहा है तो ग्रूप 3 के लिए इतना ही अगर रेडिंग अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कीज़े और मेरे चनल को सब्स्राइब ज़रूर कीज़े इसे ही interesting और informative वीडियो के लिए और मेरी YouTube family का हिस्सा बनिए Hello group 4 तो आईए देखते हैं कि उनके life में आपकी क्या importance है उनके priority list में आप कहां पे आते हो अब जिस भी person के बारे में जानना चाहरे है उनको visualize कीजिए उनका नाम मन में तीन बार लीजिए और फिर इस reading को देखिए आपने जो एंजल चिना है वो बहुत ही beautiful एंजल है उसे में side में रख देती हूँ और आपकी reading को start करती हूँ ये एक shorter quick reading होने वाली है लेकिन ये आपको बहुत कुछ clarity देखे जाने वाली है इसलिए reading अगर अच्छी लगती है तो इसे like जरूर कीजे और मेरे चनल को subscribe जरूर कीजे इसे energy exchange भी होता है जो tarot card reading में बहुत ज़दा important होता है मैंने सारे cards ले लिया है अब एक एक करके सारे cards को open कर लेते हैं आप लोगों के लिए जो first card है वो nine of swords का card है जो second card है वो knight of swords का card है जो third card है वो six of swords का card है जो fourth card है वो two of swords का card है और जो आखरी का card है वो king of pentacles का card है आपके cards में इतने सारे sports जो आए है वो आपके रिष्टे में कहीं न कहीं stress है तनाव है इसको describe कर रहे है आप लोगों का रिष्टा है तो बहुत मजबूत लेकिन अभी हाल फिलाल किसी tough situation से गुजर रहा है या फिर difficult phase से गुजर रहा हो ये possibilities मुझे यहाँ पे feel हो रही है कहीं न कहीं उन्होंने आपको hurt भी किया है ऐसी भी energy मुझे यहाँ पे feel हो रही है और उनका जो behavior है उसकी वज़े से आप confused हो जाते हो और आप किसी नतीजे पे नहीं पहुंच पाते हो आपको ऐसे लगता है कि आप उनके लिए important हो भी के नहीं ये भी सवाल आपको परिशान करता है लेकिन उनके दिल की बात अगर में करू तो आप उनके लिए बहुत ज़दा important हो आपकी वो बहुत ज़दा value करते हैं आपको खोने से डरते भी है और वो आपके साथ एक stable relationship में आना चाते है या फिर आपके साथ वो marriage भी करना चाते है वो आपको लेकि long term plans भी करते है ऐसी भी energy मुझे यहाँ पर feel हो रही है लेकिन अभी इस वक्त वो किसी challenging situation से गुजर रहे है इसके वज़े से अभी उनका ध्यान उस तरफ है वो solve करने में लगे हुए है इसके वज़ आपको ऐसे तो लग रहा है कि आपकी कोई कदरी नहीं करता है या फिर आपको तो कोई पसंदी नहीं करता है या फिर आपको तो कोई प्यारी नहीं करता है लेकिन आपको यह illusion है हाकिकत कुछ औरी है उनके behavior से आपको ऐसे कुछ signals मिल रहे होंगे लेकिन समय के साथ आपको clarity प्रिटी भी मिलेगी और जो मैं कहरी हूँ वो सच है ऐसा आपको फूचर में समझ में भी आएगा मुझे ऐसे लग रहा है कि आप बहुत ज़दा टची और इमोशनल किसम के लोग हो और बहुत ज़दा दिल से लगा लेते हो और आपके कंपारिजन में वो बहुत ज़दा सटिल्ड एनरजी वाले सूजबूज वाले समझदार किसम के वो लोग है ऐसी भी एनरजी मुझे उनके लिए फील होरी है लेकिन वो बहुत ज़दा एक्सप्रेस नहीं करते है या फिर आपको ये अशुरंस नहीं दिलाते हैं बार-बार ऐसा भी मुझे यहां पर फील हो रहा है और मेरी चनल को सब्सक्राइब जरूर कीज़े ऐसे हैं इंट्रस्टिंग और इंफर्मेटिव वीडियो के लिए और मेरी यूट्यूब फामली का हिस्सा बनिए तो ये था मेरा अनलिसिज चारों ग्रूप के लिए आशा करती हूँ मेरी वीडियो आप लोगों को इंट्रस्टिंग और इंफर्मेटिव लगी हो आप आपके लाइब से से रिजोनिट भी कर पाए हो आज के मुलाकात बस इतनी फिर मिलेंगे इसे चैनल पर तिल देन बा झाल झाल झाल